दिवाली के अगले दिन जिस तरह का सभी लोगों का अनुमान था कि प्रदूसन का अस्तर काफी बढ़ जाएगा उसमें एक नियंतर्ण दिख रहा है मैं दिल्ली वालों को इसके लिए बढ़ाई देना चाता हूँ प्रदूसन के अस्तर में जो आज डर था कि काफी बढ़ोत्तरी होगी उसको जो है कंट्रोल करने में सहयोग किया है कि खुसियां मनाने के साथ साथ बच्चों की बुढ़ों की जिंदगी को भी बचाना जरूरी है देखे वेरी पूर काटेगरी में तो दिल्ली का एर क्वाल दिल्ली के अगले दिन जिस तरह का सभी लोगों का अनुमान था कि प्रदूसन का अस्तर काफी बढ़ जाएगा उसमें एक नियंतर्ण दिख रहा है और मैं इसके लिए दिल्ली के सभी लोगों का सभी विभागों का जो सामोहिक प्रियास रहा है उसकी एक सफलता मानता मैं दिल्ली वालों को इसके लिए बढ़ाई देना चाहता हूँ कि उन्होंने एक जिम्मेदार नागरी की तरह ब्योहार किया और पटाकों पर नियंतरन करके प्रदूसन के अस्तर में जो आज डर था कि काफी बढ़ोत्तरी होगी उसको जो है कंट्रोल करने में सहयोग किया है मैं ये निवेदन करना चाहता हूँ दिल्ली के लोगों से कि जिस तरह से आपने पटाके नहीं जलाए और दिये जलाकर दिपावली मनाई है हमें उमीद है कि अगले साल तक जिन लोगों ने कुछ जगों पे पटाके जलाए उनको भी हम इस बात को समझा पाएंगे कि खुसियां मनाने के साथ-साथ बच्चों की बुड़ों की जिन्दगी को भी बचाना जरूरी है लेकिन चुकि अगर हम कल का देखें प्रदूसन का जो अस्थर ता एक युवाई वो 330 था अभी एक माँ तीस पॉइंट्स का भरुत्तरी देखी जा रही है अभी सुबा का जो एक युवाई है 360 है तो अभी युद अस्थर पे हमें काम करने की जरूरत है और इसके लिए जो प्रदूसन का आस्तर है गंभीर इस्थिती में न जाए इसके लिए सरकार की तरब से आज से हम लोग special drive water sprinkling का हम सुरू करने जा रहे है पूरे दिल्ली के अंदर जो पानी का छिड़काव है उसको तेज किया जाएगा जिससे की जो प्रदूसन का आस्तर है दिवाली के बाद आज जो नियंतरित है उसे इसी तरह से maintain किया जा सके दिल्ली के सभी लोगों से मैं कहना चाहता हूँ मुख्य तोर पर जो दिल्ली में प्रदूसन का आस्तर बढ़ता है उसमें तीन कारण है पहला धूल का प्रदूसन तो आपके आसपास कहीं भी अगर धूल उड़ती हुई दिख रही है तो आप हमें जरूर सूचित करें दिल्ली ग्रीन आइप पर दूसरा गाड़ियों के धूमे का प्रदूसन आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो एक बात आप जरूर करें रेड लाइट कहीं भी आती है गाड़ी का इंजन आप बंद कर दिजिए उससे आप इस पूरी लड़ाई में आप सहयोगी बन सकते हैं और तीसरा आपके आसपास कहीं भी अगर कूडा जलता हुआ दिखता है किसी तरह की आग दिखती है तो वो भी हमें आप सुचित करें जिससे की हम लोग मिल करके दिल्ली की जो आबो हवा है जो प्रदूसन का आस्तर है उसको गंभीर इस्थिती में जाने से रोक सकें सरकार आज से पहल तेश कर रही है आपका भी हमें सहयोग मिलेगा तो हमें भरोसा है कि जिस तरह से दिवाली के बाद आज प्रदूसर्ण नियंत्रित करने में दिल्ली वाले सफल हुए हैं उसी तरह से आगे भी हम सफलोंगे